एक जनवरी 2024 से मिलने वाले डीए की कैलकुलेशन के संबंध में जो पिछली वीडियो डाली गई थी, उस वीडियो के कमेंट में व्यूअर्स ने कुछ प्रश्न पूछे हैं। जैसे कि शर्मा जी पूछ रहे हैं कि क्या 50 परसेंट डीए बेसिक में मर्ज हो जाएगा। जगन्नाथ नाइक जी का प्रश्न है कि GRATUITY बढ़ेगी या नहीं। मुकेश गौड़ जी ने डेली ट्रैवलिंग अलाउंस के संबंध में पूछा है कि क्या इसमें भी 25 परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। और संदीप जी ने Dress Allowance के बारे में प्रश्न पूछा है। आज की इस वीडियो में इन पॉइंट्स के ऊपर ही चर्चा करते हैं। सभी साथियों को नमस्कार, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल गुरुजी में। आइए शुरू करते हैं। आइए सबसे पहले चर्चा करते हैं कि डीए के 50 परसेंट हो जाने पर क्या वो बेसिक पे में मर्ज हो जाएगा। तो साथियों, इसका जवाब है कि डीए बेसिक पे में मर्ज होने वाला नहीं है। यहाँ पर आपको याद दिला दें कि पांचवें वेतन आयोग के समय जब डीए 50 परसेंट की लिमिट को क्रॉस कर गया था तो 50 परसेंट डीए को बेसिक पे में मर्ज करके डियरनेस पे का नाम दिया गया था। लेकिन छठे वेतन आयोग में डीए के 50 परसेंट होने पर उसको बेसिक में मर्ज नहीं किया गया था और सातवें वेतन आयोग में भी डीए के 50 परसेंट की लिमिट को क्रॉस करने पर बेसिक पे में मर्ज करने का कोई प्रोविजन नहीं दिया गया है। इसलिए 1 जनवरी 2024 से डीए के 50 परसेंट हो जाने पर वो बेसिक पे में मर्ज नहीं किया जाएगा। दूसरे पॉइंट में देखते हैं special allowance for child care for women with disabilities. सातवें वेतन आयोग के लागू होने के समय इसके संबंध में जो ओएम इशू किया गया था, उस ओएम में दिया गया था कि वुमन एम्प्लॉय विद डिसेबिलिटीज को Child केयर के लिए जो Special Allowance दिया जा रहा है, डीए के 50 परसेंट हो जाने पर इस अलाउंस में 25 परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि वर्तमान में जो Child केयर के लिए Special Allowance दिया जा रहा है तीन हजार रुपये पर मंथ के रेट से, ये अलाउंस 1 जनवरी 2024 से डीए के 50 परसेंट हो जाने पर तीन हजार सात सौ पचास रुपये हर महीने की दर से मिलने लगेगा। इसी प्रकार से Dress Allowance के संबंध में जो ओएम इशू किया गया था, इस ओएम में भी दिया गया है कि डीए के 50 परसेंट हो जाने पर Dress Allowance की राशि में 25 परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। इसी ओएम में सरकारी कर्मचारियों की अलग-अलग कैटेगरी के लिए मिलने वाले Dress Allowance की राशि के बारे में दिया गया था। जैसा कि आप इस टेबल में देख रहे हैं कि एम्प्लॉय की अलग-अलग कैटेगरी के लिए Dress Allowance के रेट दिए गए हैं। 1 जनवरी 2024 से डीए के 50 परसेंट हो जाने पर इन सभी राशियों में 25 परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। अगले पॉइंट में चर्चा करते हैं transfer पर मिलने वाले टीए के बारे में, यानी कि जो व्यक्तिगत सामान होता है transfer पर, उस सामान के ट्रांसपोर्टेशन के लिए मिलने वाले टीए के संबंध में।
इसके संबंध में भी सातवें वेतन आयोग के लागू होने के समय जो ओएम इशू किया गया था, उस ओएम में दिया गया है कि डीए के 50 परसेंट हो जाने पर टीए की राशि में भी 25 परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। जैसा कि इस टेबल में हम देख रहे हैं कि लेवल 6 और इससे ऊपर के लेवल के लिए पचास रुपये प्रति किलोमीटर की दर से टीए की राशि निर्धारित की गई थी और ये राशि 1 जनवरी 2024 से डीए के 50 परसेंट हो जाने पर बासठ रुपये पचास पैसे प्रति किलोमीटर की दर से मिलेगी। इसी प्रकार से लेवल 5 के लिए जो पच्चीस रुपये प्रति किलोमीटर की लिमिट दी गई थी, यह अब इकतीस रुपये पच्चीस पैसे प्रति किलोमीटर की दर से मिलने लगेगा। इसी प्रकार से लेवल चार और इससे नीचे के लेवल के लिए पंद्रह रुपये प्रति किलोमीटर की लिमिट दी गई थी, यह लिमिट बढ़कर के अट्ठारह रुपये पिछहत्तर पैसे प्रति किलोमीटर हो जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट में चर्चा करते हैं Mileage Allowance for own transport after 50 percent DA. Mileage Allowance के संबंध में जो ओएम इशू किया गया था, इस ओएम में भी दिया गया था कि जब भी डीए की रेट 50 परसेंट को रीच कर जाएगी, Mileage Allowance के रेट में भी 25 परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। इस ओएम में दिया गया था कि अगर कोई जर्नी अपनी प्राइवेट कार या टैक्सी से परफॉर्म की जा रही है तो उसके लिए Mileage Allowance के रूप में चौबीस रुपये प्रति किलोमीटर की दर निर्धारित की गई थी और डीए के 50 परसेंट हो जाने पर यह राशि तीस रुपये प्रति किलोमीटर की दर से मिलने लगेगी। इसी प्रकार से अगर जर्नी ऑटो रिक्शा या अपने स्कूटर के द्वारा परफॉर्म की जा रही है तो उसके लिए वर्तमान में बारह रुपये प्रति किलोमीटर की दर से पेमेंट किया जा रहा है और डीए के 50 परसेंट हो जाने पर यह राशि पंद्रह रुपये प्रति किलोमीटर की दर से मिलने लगेगी। आइए अब चर्चा करते हैं Daily Allowance के बारे में। Daily Allowance के संबंध में जो ओएम इशू किया गया था, उस ओएम में दिया गया था कि डीए के 50 परसेंट हो जाने पर होटल चार्जेस, ट्रैवलिंग चार्जेस और फूड चार्जेस के जो Daily अलाउंसेज हैं, इनकी दर में 25 परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। जैसा कि आप इस टेबल में देख रहे हैं कि अलग-अलग पे लेवल के कर्मचारियों के लिए Daily Allowance के एंटाइटलमेंट की लिमिट दी गई थी। इन राशियों में डीए के 50 परसेंट हो जाने पर 25 परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। आइए अब चर्चा करते हैं Retirement के समय मिलने वाली GRATUITY के संबंध में। सातवें वेतन आयोग के लागू होने के समय GRATUITY की सीलिंग यानी कि GRATUITY के रूप में मिलने वाली मैक्सिमम राशि को 20 लाख रुपए निर्धारित किया गया था और उस ओएम में दिया गया था कि डीए के 50 परसेंट हो जाने पर GRATUITY की सीलिंग में 25 परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि 1 जनवरी 2024 से डीए के 50 परसेंट हो जाने पर GRATUITY की जो मैक्सिमम राशि है वो 20 लाख रुपए से बढ़कर 25 लाख रुपए हो जाएगी। यानी कि 1 जनवरी 2024 के बाद रिटायर होने वाले सरकारी कर्मचारियों को GRATUITY के रूप में मैक्सिमम 25 लाख रुपए की राशि प्राप्त होने लगेगी।
यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि इन सभी अलाउंसेज में होने वाली वृद्धि के लिए चाहे वो transfer पर मिलने वाले टीए की राशि हो या Dress Allowance की राशि हो या Daily Allowance की राशि हो, Special Allowance हो या GRATUITY की राशि हो, इन सभी के लिए अलग से कोई आदेश जारी नहीं किया जाएगा। और सातवें वेतन आयोग के लागू होने के समय इन अलाउंसेज और GRATUITY के संबंध में जो ओएम इशू किए गए थे, उन ओएम में ही ये दिशा निर्देश दिए गए थे कि इन अलाउंसेज में और GRATUITY की राशि में डीए के 50% हो जाने पर 25% की ऑटोमेटिक वृद्धि हो जाएगी। इन सभी अलाउंसेज और GRATUITY के संबंध में जो ओएम इशू किए गए थे उनको डाउनलोड करने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जहां से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी एक और लाभदायक जानकारी के साथ। तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें। नमस्कार।